बस दो दिन बाद दोस्तों, बस दो दिन बाद सच में ऑब्वियसली धमाकेदार मतलब बोलते हैं ना एक तरीके से ऐसा हेटर्स को जलाने वाला ट्रेलर आने वाला है दोस्तों कि प्रलय आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, मैं एक ही बात कहने वाला हूँ, जिस तरीके से BadeMiyanChoteMiyan का अभी तक हमने अपडेट्स देखे हैं, it's not about only updates, जिस तरीके से इसकी हाइप है, ट्रेलर डेफिनेटली मैं जितना कहूँगा पूरे साल में सबसे बड़ी अगर बॉलीवुड की कोई FILM है मेरे अकॉर्डिंग तो कि वो BadeMiyanChoteMiyan है, जो साल की सबसे बड़ी बॉलीवुड की तरफ से बन सकती है FILM कलेक्शन के मामले में। जी हाँ दोस्तों, ये मेरा मानना है। एंड uh, अक्षय के और टाइगर के फैंस जिस तरीके से इस मूवी को लेके इंटरेस्टेड है, मैं ये उम्मीद करूँगा कि सिर्फ इंटरेस्टेड है नहीं बल्कि वो लोग उस FILM को पूरी तरीके से सपोर्ट भी करें। एंड सच एक बात बोलूँगा भाई, पृथ्वीराज को जो मैं पर्सनली मानता हूँ कि बड़ा रोल मिलना चाहिए। इट्स नॉट लाइक कि ऐसा ना हो भाई कि जैसे बॉबी देओल का रोल था एनिमल का, उतना छोटा वाला रोल, इम्पैक्टफुल तो होगा ही उसका रोल, नो डाउट पृथ्वीराज का, लेकिन बड़ा रोल होना चाहिए। इट्स लाइक कि विलन भी ना कि चलो ठीक है नहीं हीरो जितना ही नहीं है, पर समहाउ बड़ा चाहिए रोल। ये नहीं कि भाई जैसे वो रोल था बॉबी देओल को, उसकी तो एंट्री इतनी लेट हुई थी, सब कुछ बहुत कम था, वैसा नहीं हो, यही होप कर रहा हूँ मैं। क्योंकि भाई वो पावर है पृथ्वीराज का, जिस तरीके से कैरेक्टर, उसके जो डायलॉग, प्रल-, प्रलय आने वाला है एंड ऑल, मतलब जिस तरीके से उसको आपने रिप्रेजेंट किया था टीज़र में, ट्रेलर में भी उसका एक इम्पैक्ट अलग दिखना चाहिए। ये नहीं, अगर ट्रेलर में लोग उसको तारीफ़ उसकी ज़्यादा करें चलेगा, अगर आप एक्टर्स की कम तारीफ़ करें चलेगा, मूवी की पॉजिटिविटी फैलना ज़रूरी है। अब वो किसकी वजह से फैलती है, चाहे वो टाइगर की, अक्षय की या पृथ्वीराज की वजह से, या दो तीन एक्ट्रेसेस की वजह से, या एक्शंस की वजह से, कुछ भी हो किसी, या फिर स्टोरी, ये सारे में से अगर कोई भी एक दो पॉइंट्स अगर सक्सेसफुल बन गए ना भाई, तो BMCM को कोई नहीं रोक सकता है मेरे भाई, ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर होने से। और देखो जिस मूवी का बजट अप्रॉक्स ढाई सौ से तीन सौ करोड़ होगा, वो मूवी पाँच सौ करोड़ में डिज़र्व करती है जाना, सिंपल बात है, करती ही है, करना भी चाहिए। आई थिंक जवान का बजट था तीन सौ करोड़ के आसपास, दो सौ करोड़ था पठान का बजट जितना मैं जानता हूँ। गदर टू का साठ करोड़ ही बजट था, एनिमल का कुछ सौ या दो सौ करोड़, दो सौ करोड़ का बजट था। कहने का मतलब ये इन लोगों ने किया है वो पाँच सौ छः सौ वाला काम। अब ये FILM आई है जो एक बड़ी FILM है एंड साल की सबसे बड़ी FILM है बोल सकते हो आप बॉलीवुड की तरफ से, तो भाई इसने करना तो बनता है। तो 500 करोड़ के लिए देखो क्या है, कभी-कभी कुछ लोगों का ये कहना है कि भाई क्या सच में 50 या 40 करोड़ का ही ओपनिंग, मतलब उससे कम हुआ तो क्या ये 500 करोड़ नहीं जाएगी क्या? बॉस देखो जा तो सकती है, मैं सीधा बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं कि नहीं जाएगी, जा तो सकती है। बात यह है लेकिन क्या अक्षय टाइगर के फैंस क्या कंटिन्यूटी दिखाएंगे? कंटिन्यूटी अगर दिखाने वाले हो तो भाई आराम आराम से भी ये 500 करोड़ जा सकती है। पर जब 500 करोड़ का मामला होता है ना, शायद कभी-कभी हम ये भी मान के चलो कि आराम आराम से होना ही नहीं चाहिए वह मामला, एकदम छलांग लगानी चाहिए। तो देखते हैं क्या होगा। मैं ये कहूँगा कि जिस तरीके से हाइप है, कम से कम 50 करोड़ का ओपनिंग आना चाहिए। भले पहला दिन कुछ लोग हॉलीडेज़ में होंगे, कुछ लोगों का मतलब देखो भाई बहुत से लोग क्योंकि वो ऑफिशियल हॉलीडे है जितना मैं जानता हूँ, तो डेफिनेटली फ्री भी बहुत लोग होंगे। तो मुझे लग तो रहा है कि 50 करोड़ का ओपनिंग चाहिए, लेकिन भाई आखिर सब कुछ एडवांस बुकिंग पे भी डिपेंड है। स्क्रीन का टेंशन ना लो, स्क्रीन काउंट्स अच्छे होंगे और सब कुछ डिपेंड करता है कि फैंस कैसे सपोर्ट करते हैं, बहुत मैटर करता है। Ali Abbas Zafar fans, Akshay fans, Tiger fans, action movie fans, story lovers, action वाली जिनको स्टोरी पसंद है, एक्शन थ्रिलर ड्रामा, पृथ्वीराज के फैंस। देखो आपके पास ब्लॉकबस्टर होने के लिए बहुत मौका अच्छा है। बहुत से फैंस जो है, जो मे भी एक दूसरे के साथ नहीं भी होंगे ना, फिर भी अलग-अलग टाइप के एक्टर एक्ट्रेसेस इसमें लिए गए हैं। अच्छा डायरेक्टर है, प्रोडक्शन भी, बजट भी अच्छा खासा है। तो आपको सारे पॉइंट्स आपकी ही तरफ है, सिर्फ आपको एग्जीक्यूट करना है कि भाई नहीं, टारगेट वही है कि इसको ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर बनाना है। तो ये आप लोगों पर है बॉस। फैंस पे 80% मूवीज़ डिपेंड रहती है, लगभग 80% कि फैंस सपोर्ट करते हैं तो मूवीज़ ऑटोमेटिकली चलती है। 80% मूवी, लेकिन याद रखो अक्षय टाइगर के फैंस के कंधों पे है। आप लोग शेयर कीजिए वीडियो को।